राजस्थान में 6 सियासी संकट के बादल छटने का नाम नहीं ले रहे हैं। कौन बनेगा करोरपती की तरह की सभी के मन में एक ही सवाल है कौन होगा राजस्थान का आगला मुख्यमंत्री? मगर आलाकमान है कि ठस से मज होने का नाम नहीं ले रहा है। पहले 48 धंटे में फैसला करने की बात कही, मगर एक पखवारा गुजर जाने के बाद भी फैसला पैंडिंग है। अब सूचना आ रही है कि आलाकमान को कोई जल्दी नहीं है। कॉंग्रेस के राष्ट्री अध्यक्ष के चुनाव की वजह से 19 एक्टूबर के बाद ही राजस्थान को लेकर फैसला संभव है। दरसल इस साल के अंत में गुजरात और अगले साल राजस्थान, मध्यप्रदेश और चतीसगर में चुनाव होना है। ये सभी चुनाव कॉंग्रेस के लिए महत्वपूर्ण है। चतीसगर और राजस्थान में कॉंग्रेस की सरकार है। ऐसे में पार्टी दोनों ही जगहों पर चाहती है कि सरकार रिपिट हो। साथ ही मुख्यमंत्री अशोग गहलोत और पूर्ण स्वास्थ्यमंत्री रगु शर्मा के पास गुजरात की एहम जिम्मेदारी है। इस वज़ह से भी पार्टी कोई भी निर्नय लेने में बैकफोट पर नजर आ रही है। पार्टी चाहती है कि इन चुनाव के परिप्रेक्षे में ही राजस्थान को लेकर निर्नय किया जाए। यही वज़ह है कि निर्नय लेने में देरी की जा रही है। पार्टी की अनुशासन समिती ने जिन तीन नेताओं को नोटिस दिया था, उन्होंने अपने जवाब भेजने के बाद दिल्ली की दौर भी लगाई है। तीनों ही मुख्यमंत्री अशोग गहलोत के नजदीकी है। ऐसे में सीम के नजदीकियों पर भी कारवाई से पहले भी पार्टी सभी बिंदों पर चर्चा करेगी। ऐसे में आप सभी की निगाहे 19 एक्टूबर पर तिकी हैं। खासकर गहलोत और पाइलट गुट के नेता आला कमान की तरफ नजरे लगाए बैठे हैं।